नमस्कार, आज हम आपको Mahashivratri Vrat पूजा पाठ और उसके विधि विधान के विषय में बताएंगे। Mahashivratri का विधि विधान क्या है, किस प्रकार हम भगवान भोलेनाथ का पूजन करें जिससे भगवान शिव की हम पर कृपा बनी रहे। Mahashivratri का व्रत फागुन कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को किया जाता है। कहते हैं सृष्टि का आरंभ भी इसी मध्य रात्र को भगवान शंकर का ब्रह्मा से रुद्र रूप के में अवतार हुआ था। प्रलय के समय इसी दिन भगवान शिव ने तांडव नृत्य करते हुए ब्रह्मांड को तीसरे नेत्र की ज्वाला से समाप्त कर दिया था, इसलिए इसे महाशिवरात्रि या कालरात्रि भी कहते हैं। त्रयोदशी को एक बार भोजन करके चतुर्दशी को दिन भर निराहार रहना पड़ता है। काले तिल से स्नान करके रात्रि में विधिवत भगवान भोलेनाथ का पूजन करना चाहिए। बेलपत्र, पुष्प तथा सुंदर वस्त्रों से मंडप तैयार करके वेदी पर कलश की स्थापना करके गौरी शंकर तथा नंदी की मूर्ति रखनी चाहिए। कलश को जल से भरकर रोली, मोली, चावल, पान, सुपारी, लौंग, इलायची, चंदन, दूध, घी, शहद, कमलगट्टा, धतूरा, बेलपत्र आदि का प्रसाद भगवान शिव को अर्पण करते हुए पूजा करनी चाहिए। रात्रि को जागरण करते हुए चार बार भगवान शिव की आरती का विधान जरूरी है। दूसरे दिन प्रातः जौ, तिल, खीर तथा बेलपत्र से हवन करके ब्राह्मणों को भोजन कराकर व्रत का पारण करना चाहिए। भगवान शंकर पर चढ़ाया हुआ नैवेद्य खाना निषिद्ध होता है। हम जो भी भगवान शिव पर चढ़ाएं उसे नहीं खाना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।